जैसे ही मैंने इसको स्कैन किया, ये देखो मेरे को यूट्यूब की लिंक मेरे को देखने के लिए मिल रही है। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। देखो ये हमको बोल रहा है कि हमको इंस्टॉल करना पड़ेगा ये पैकेज को, तो यहाँ पर आप पैकेज को इंस्टॉल कर लो। इस लिंक का जो क्यूआर कोड है वो हमको यहाँ पर बन करके मिल चुका है। मैं टेक कोडर डॉट पी एन जी के नाम से आया, इस फाइल को मैं ओपन करता हूँ। Hi everyone, this is AV और आज की इस वीडियो के अंदर हम कोड करने वाले हैं python के अंदर, और python की हेल्प से हम किसी भी यूआरएल को क्यूआर कोड में कन्वर्ट करेंगे। आप किसी भी वेबसाइट के यूआरएल को, यूट्यूब वीडियो को, अपने प्रोफाइल के यूआरएल को, किसी भी यूआरएल को आप क्यूआर कोड में इजीली python की हेल्प से कन्वर्ट कर पाओगे। तो फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को भर भर के शेयर करो और उनको भी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए कहो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जब भी हम किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड करते हैं तो हमको वहाँ पर ज़रूरत पड़ती है आईडीई की। तो आप किसी भी आईडीई को यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर आज यूज़ करने वाला हूँ पायचार्म को। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो हमारा जो पायचार्म है ये लॉन्च हो चुका है। अगर आपने पहली बार अपने पीसी के अंदर पायचार्म को इंस्टॉल किया है तो आपको इस तरीके की विंडो देखने नहीं मिलेगी। एक वेलकम स्क्रीन होती है वो आपको देखने के लिए मिलेगी और वहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू प्रोजेक्ट का। जैसे ही आप वहाँ न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करोगे आपके सामने सेम यही विंडो ओपन होकर के आ जाएगी। अब यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है हमारे पास प्रोजेक्ट नेम का। तो, तो प्रोजेक्ट नेम मैं यहाँ पर देता हूँ Q R Python project, Python project कर देता हूँ, बिल्कुल सही है, ठीक है। लोकेशन, किस लोकेशन में आपको आपके प्रोजेक्ट को सेव कराना है वो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना, ठीक है। फिर इसके बाद नीचे हमारे पास क्रिएट अ वेलकम स्क्रिप्ट के चेक बॉक्स को आप टिक कर लेना, ठीक है। अगर आप बिगनर हो तो आपको ये चीज़ पता नहीं होगी तो इसको टिक कर लेना, ये हेल्प करेगा आपको। इसके बाद हमारे पास जो टाइप है वो सेम एज इट इज़ रहने देना। नेक्स्ट हमारे पास है python वर्जन। तो python वर्जन के अंदर आप देखो यहाँ पर आपका जो भी python वर्जन सिस्टम पर इंस्टॉल्ड होगा वो आपको यहाँ पर विजिबल हो जाएगा। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ड्रॉप डाउन ओपन होकर के आया, मेरे में ये वाला जो वर्जन है ये इंस्टॉल्ड है। अगर आपके में कोई भी वर्जन इंस्टॉल नहीं है तो आपके पास नीचे देखो सजेशन आ रहे हैं, यहाँ पर आप अलग-अलग वर्जन अपने सिस्टम रिक्वायरमेंट के हिसाब से इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी वर्जन हो आप उसको सेलेक्ट करके यहाँ पर नीचे क्रिएट का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करो, आपका जो प्रोजेक्ट है ये क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो हमारा जो प्रोजेक्ट है ये क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर मैं फुल स्क्रीन करता हूँ इसको, बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर देखो मेन डॉट python के नाम से हमारे लिए एक फाइल बन करके आई है। जो वेलकम स्क्रिप्ट वाला चेक बॉक्स मैंने टिक करवाया था ना, अगर आप उसको अनटिक कर दोगे तो आपको मेन डॉट python के नाम से ये जो फाइल है ये क्रिएट होकर के नहीं मिलती, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक न्यू फाइल बनाने से बेटर है इसका जो कोड है इसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। मैंने इसका पूरा कोड क्लियर कर दिया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, जब भी हम python की हेल्प से क्यूआर कोड को जनरेट करते हैं तो हमको कुछ मॉड्यूल्स होते हैं वो इंस्टॉल कराना पड़ते हैं। तो वो कैसे इंस्टॉल होंगे वो अब हम देखने वाले हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पर फर्स्ट लाइन पर क्या करना है, यहाँ पर आपको देना है इम्पोर्ट, फिर यहाँ पर हम देंगे पी वाई क्यू आर कोड। जैसे ही आप ये दोगे, देखो यहाँ पर आपको रेड लाइन देखने के लिए मिलेगी। तो ये पैकेज हमको इंस्टॉल कराना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे ही रेड लाइन देखने के लिए मिल रही है तो नीचे एक आपको बल्ब का आइकन देखने के लिए मिल रहा है, इस पर क्लिक करो।
देखो ये हमको बोल रहा है कि हमको इंस्टॉल करना पड़ेगा ये पैकेज को, तो यहाँ पर आप पैकेज को इंस्टॉल कर लो। नीचे आप देखो इंस्टॉलिंग आ रहा है, ये जो पैकेज है ये हमारा इंस्टॉल हो रहा है। अगर आप पाईचार्म को यूज़ नहीं कर रहे हो, किसी अनदर आईडी को यूज़ कर रहे हो, तो हो सकता है आपको ये चीज़ टर्मिनल पर जा करके करना पड़े। अब यहाँ पर आप चेक करो हमारा जो पैकेज है वो इंस्टॉल हो गया। अब हम क्या करेंगे, स्पेस दे करके नेक्स्ट लाइन पर आ जाएंगे। अब हम यहाँ पर देते हैं from P Y Q R code और फिर यहाँ पर हम इम्पोर्ट करेंगे वापस से क्यू आर कोड को, ठीक है, बिल्कुल सही है। अब नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद अब यहाँ पर हमको स्ट्रिंग बनाना पड़ेगी जहाँ पर हम सेव कराएंगे हमारे यूआरएल को। तो यहाँ पर मैं एस लेता हूँ इक्वल्स टू करके यहाँ पर डबल कोट्स लेता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, ये डबल कोट्स के अंदर मेरी जो यूट्यूब चैनल की लिंक है वो मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। इसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ पर मैं लूँगा यूआरएल, क्योंकि हमको हमारे अब क्यूआर कोड को जनरेट करना है। तो यहाँ पर यूआरएल इक्वल्स टू करके यहाँ पर हम लेंगे P Y Q R code और फिर यहाँ पर हम करेंगे डॉट, फिर हम यहाँ पर यूज़ करेंगे क्रिएट का। क्रिएट का हम यूज़ कर रहे हैं हमारे क्यूआर कोड को जनरेट करने के लिए। तो अब किस लिंक का हमको क्यूआर कोड जनरेट करना है वो हमको यहाँ पर बताना पड़ेगा। तो एस नाम से हमने हमारी लिंक को सेव करवाया है ऊपर, तो यहाँ पर हम पास कर देंगे एस को। बिल्कुल परफेक्ट है। अब हमको हमारे क्यूआर कोड को क्रिएट करना है और उस क्यूआर कोड को हमको हमारे फाइल लोकेशन पर सेव करवाना है। वापस हम यहाँ पर यूआरएल लेते हैं, डॉट करके यहाँ पर एसवीजी करूंगा मैं और फिर यहाँ पर डबल कोट्स लेंगे। अब इन डबल कोट्स के अंदर हमको बताना पड़ेगा कि हमें हमारे क्यूआर कोड को किस नेम से सेव करवाना है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, टेक कोडर ले लेता हूँ और फिर डॉट करके मैं यहाँ पर एसवीजी देता हूँ और फिर यहाँ पर डबल कोट्स के बाहर आकर के कॉमा देंगे। कॉमा देने के बाद यहाँ पर हम यूज़ करेंगे स्केल का। हमारा जो क्यूआर कोड है उसका कितना बड़ा साइज़ हमको चाहिए वो हमको यहाँ पर बताना पड़ेगा। तो स्केल में आप सिंपली यहाँ पर एट दे दो। एट जो है ये बिल्कुल परफेक्ट साइज़ रहता है, ठीक है। अगर आपको इससे बड़ा लेना है तो बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नीचे आ जाते हैं। अब जो हमारा कोड है ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब इतने कोड को हमको रन करना है, तो मैं यहाँ पर ऊपर रन का ऑप्शन हमको मिलता है पाईचार्म में, यहाँ पर डायरेक्ट मैं रन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो कोड है रन हो रहा है और जो कोड है ये बिल्कुल सक्सेसफुली बिना किसी एरर के रन हो चुका है। और यहाँ पर प्रोजेक्ट सेक्शन पर अगर आप फोकस करोगे तो यहाँ पर देखो हमारे पास एक फाइल जो है techcoder dot S V G के नेम से बन करके मिल चुकी है। तो इस फाइल को ओपन करते हैं। जैसे ही मैंने इसको ओपन किया, ये देखो उस लिंक का जो क्यूआर कोड है वो हमको यहाँ पर बन करके मिल चुका है, ठीक है। अब देखो ये जो क्यूआर कोड है ये एस वी जी फॉर्मेट में है। अब हम बनाते हैं पीएनजी फॉर्मेट में। ये एसवीजी फॉर्मेट में इसलिए बनाने के लिए बताया कि जब भी आप किसी वेबसाइट के अंदर इस क्यूआर कोड को यूज़ करोगे तो वो एसवीजी फॉर्मेट में यूज़ करोगे या फिर किसी अपनी एप्लीकेशन के अंदर इस क्यूआर कोड को आप इजीली यूज़ कर पाओगे एसवीजी फॉर्मेट में, ठीक है। अब हम बनाते हैं पीएनजी फॉर्मेट में, तो इसको क्लोज करते हैं, मेन डॉट python पर आते हैं, ठीक है। ये ऊपर वाला जो कोड है मैं इसको पूरा सेलेक्ट करता हूँ और कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है। नीचे आ जाओ, नीचे आकर के यहाँ पर वापस करना पड़ेगा इम्पोर्ट, फिर इसके बाद हम करेंगे यहाँ पर क्यूआर कोड और फिर स्पेस दे करके हम यहाँ पर करेंगे एज और फिर यहाँ पर कोई एक नेम लेना पड़ेगा, ठीक है। तो नेम मैं यहाँ पर कोड के नेम से ले रहा हूँ, आपको कोई और नेम लेना है बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर वापस से एरर आ रहा है, ठीक है, क्यूआर कोड पर एरर आ रहा है, तो इस पर क्लिक करो, बल्ब का साइन आया, इस पर जाओ।
यहाँ पर देखो, यहाँ पर हमारे सेकंड लाइन पर हमको एक पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए बोल रहा है, इंस्टॉल पैकेज क्यू आर कोड, ठीक है। तो सेकंड लाइन पर जो है इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं क्लिक करता हूँ, नीचे इंस्टॉलेशन चालू हो चुकी है, देख सकते हो, ठीक है। यही चीज़ जो हम इंस्टॉल करा रहे हैं ये आप अपने टर्मिनल पर जाकर के भी कमांड रन करोगे और इजीली सारे पैकेजेस को इंस्टॉल करवा सकते हो, ठीक है। कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर आप वी एस कोड यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है आपको टर्मिनल पर जाकर ही सारे पैकेजेस को इंस्टॉल करना पड़े। अब जो हमारा पैकेज है ये इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। नीचे आ जाओ अब यहाँ पर, अब हम यहाँ पर लेंगे इमेज इक्वल्स टू, फिर यहाँ पर हम करेंगे कोड डॉट, और फिर यहाँ पर ऊपर हमने किया था क्रिएट का यूज़, अब यहाँ पर हम यूज़ करेंगे मेक का। तो यहाँ पर मेक लेते हैं और अंदर इसके डबल कोट्स ले लेते हैं। अब इन डबल कोट्स के अंदर वापस हमको यूट्यूब का लिंक पेस्ट करना है, तो ऊपर जो लिंक हमने यूज़ की थी सेम इस लिंक को हम यहाँ पर कॉपी करते हैं, नीचे वाले यहाँ डबल कोट्स में ला करके पेस्ट कर देते हैं। बिल्कुल परफेक्ट है। वापस नीचे आ जाते हैं। अब यहाँ पर हमको इमेज को सेव करवाना पड़ेगा, मतलब हमारा जो क्यू आर कोड होगा उसको सेव करवाना पड़ेगा। तो वापस यहाँ पर I am जी लेते हैं, फिर डॉट करके यहाँ पर अब हम यूज़ करेंगे सेव का वापस से, तो यहाँ पर डॉट करके सेव, फिर इसके बाद ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे और फिर डबल कोट्स लेंगे। अब इस डबल कोट्स के अंदर क्या नाम रखना है हमको, हमारे क्यू आर कोड को किस नाम से सेव करवाना है वो यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर मैं वापस से टेक कोडर देता हूँ और डॉट करके एक्सटेंशन यहाँ पर अब इस बार पी एन जी एंटर कर देता हूँ, ठीक है। अब हमारा जो कोड है वो बिल्कुल परफेक्टली रन करेगा। हमारी इस लिंक का क्यू आर कोड अब जनरेट होगा हमारे पी एन जी फॉर्मेट में। तो मैं क्या करता हूँ, इसको एक बार फिर से रन करता हूँ। कोड को रन किया, बिल्कुल परफेक्टली बिना किसी एरर के रन हुआ, और ऊपर जो हमारी फाइल है ये भी हमको पीएनजी फॉर्मेट में मिल गई है। तो यहाँ पर देखो फाइल सेक्शन में टेक कोडर डॉट पीएनजी के नाम से आया, इस फाइल को मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पर आप चेक करो हमारा जो क्यू आर कोड है ये बिल्कुल परफेक्टली हमको जनरेट होकर के मिल चुका है। अब क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पर अपने फ़ोन की जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है इसको ऑन करता हूँ और आपको पूरा जो क्यू आर कोड है वो स्कैन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप चेक करो, यहाँ पर मैंने इसको स्कैन किया और जैसे ही मैंने इसको स्कैन किया, ये देखो मेरे को यूट्यूब की लिंक मेरे को देखने के लिए मिल रही है। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर जो मेरा यूट्यूब चैनल है वो मेरे को यहाँ पर ओपन होकर के मिल चुका है क्यू आर कोड से, ठीक है। अब इसको क्लोज करते हैं और यहाँ पर जो हमारा एस वी जी फॉर्मेट वाला था उसको ओपन करते हैं। यहाँ पर ये एस वी जी फॉर्मेट वाला जो क्यू आर कोड था एक बार इसको भी स्कैन करके देखते हैं। तो वापस से यहाँ पर कैमरे के ऑप्शन पर आते हैं और यहाँ पर देखो स्कैन किया, यहाँ पर देखो वापस से कैमरे के ऑप्शन पर आते हैं और यहाँ पर मैंने देखो जैसे ही मैंने यहाँ पर टैप किया और ये देखो ये हमको स्कैन करके मिल चुका है। हमारी जो यूट्यूब की लिंक है वो हमको वापस से मिल रही है। मैं वापस यहाँ पर दोबारा से दोबारा से जैसे ही मैंने टैप किया हमारा जो चैनल है ये ओपन होकर के हमको मिल चुका है। अब चैनल ओपन हो गया तो फटाफट सब्सक्राइब पर क्लिक करो अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है, और वीडियो को फटाफट लाइक करो। तो ये जो तरीका है ये बिल्कुल सिंपल तरीका है, आप अपने क्यू आर कोड को जनरेट कर सकते हो बिल्कुल इजी तरीके से। और साथ में यहाँ पर जो एस वी जी फॉर्मेट में मैंने बताया है ये इसलिए बताया है कि अगर आप अपने प्रोजेक्ट को, किसी प्रोजेक्ट को आप जैसे बना रहे हो उस प्रोजेक्ट का आपका कोई मैनुअल है, ठीक है, उस मैनुअल को आपने बनाया है और उस मैनुअल को आप अपने गूगल ड्राइव पर अपलोड कर दो, वहाँ से अपने मैनुअल की लिंक कॉपी करो और यहाँ पर अपने लिंक को पेस्ट कर दो। उस गूगल ड्राइव की जो लिंक होगी उसका ये क्यूआर कोड आप बना करके मिल जाएगा आपको। और इस एस वी जी फॉर्मेट के क्यूआर कोड को आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ करो। मोबाइल एप्लीकेशन का कोई प्रोजेक्ट है तो उसके अंदर अपने इस क्यूआर कोड को लगा दो, या फिर आपका कोई जावा के ऊपर प्रोजेक्ट है वहाँ पर आप इस क्यूआर कोड को लगा सकते हो। तो इस तरीके से आप अपने क्यूआर कोड को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। साथ में अगर किसी वेबसाइट का लिंक है आपके पास और उस लिंक को आपको क्यूआर कोड में जनरेट करना है तो वो भी कर सकते हो आप सिंपली यहाँ पर। तो डबल कोट्स में मैंने यहाँ पर यूट्यूब वीडियो का यूआरएल लिया हुआ है, आप वहाँ पर अपने वेबसाइट का यूआरएल ले लो, आपकी कोई प्रोफाइल है उसका यूआरएल ले लो, आप किसी भी यूआरएल को यहाँ पर पेस्ट करो और उसका ईजिली क्यूआर कोड आप यहाँ पर जनरेट कर सकते हो। तो अब वीडियो में आप लोग यहाँ तक आ गए हो तो आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, तो फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई हैं या फिर नहीं हुई हैं, और कोई न्यू प्रोजेक्ट आइडिया है या फिर कोई न्यू वीडियो आइडिया है या फिर किसी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो वो नीचे आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हो। साथ में वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay tune, stay safe, bye bye.